स्टेज पे इंडिया अलाइंस के वरिष्ट नेटा, कारगे जी, शरत पवार जी, यचूरी जी और बाकी अलाइंस के नेटा, सब पार्टियों के कार्य करता, भाई और बेहनों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, दिल से आपका स्वागत करता हूँ, कुछ दिन पहले, पार्लिमंट हाउस में, दो-तीन युवा, जम्प करके अंदर आ गए, जम्प करते हुए हम सब ने देखा, अंदर आए, थोड़ा, दुआ पहलाया, बीजेपी के सांसत सब भग लिए, वो अलग बात है, वो अलग बात है, जो अपने आपको देश बक्त कहते हैं, हवा निकल गई उनकी, वो टीवी पे आपको नहीं दिखा, वो हमें दिख रहा था पीछे से, सवाल ये, सबसे पहला, सबसे पहली बात, अंदर कैसे आए, सिक्यूरिटी ब्रीज की बात हुई, सही है, अंदर कैसे आए, पार्लिमंट के अंदर, वो गैस का सिलिंडर ले आए, अगर गैस का सिलिंडर ला सकते थे, तो कुछ और भी ला सकते थे, दूसरा सवाल, सिक्यूरिटी ब्रीच का सवाल तो है, मगर दूसरा सवाल भी है, उन्होंने ये प्रोटेस्ट क्यूं करी, उसका कारण क्या था, बेरोजगारी, देश में भयंकर बेरोजगारी, इस देश का युवा आज, रोजगार नहीं पा सकता है, मैंने किसे से कहा, जो सर्वे करते हैं, मैंने किसे से कहा, एक काम करो, एक काम करो, एक छोटा सा सर्वे करो, किसी भी शहर में चले जाओ, छोटा सा सर्वे करो, पता लगाओ कि हमारे जो युवा हैं हिंदुस्तान के भीया ठहर जाओ हिंदुस्तान के जो युवा हैं ये जो आपने सेलफोन पकड़ रखे हैं इस पे दिन में कितना घंटा मतलब इंस्टाग्राम पे फेस्बुक पे ट्विटर पे कितने घंटे रहते हैं मैंने ये सवाल पूछा और छोटी सी सर्वे करा दी कोई बड़ी सर्वे नहीं बस चेक करने के लिए मैं हरान हो गया साड़े साथ घंटे जवाब मिला साड़े साथ घंटे युवाब फेस्बुक पे इंस्टाग्राम पे ट्विटर पे इमेल पे अपने फोन पर जैसे देखें यहाँ पर सारे के सारे लोग फोन लिए पकड़े हुए हैं देख रहे हैं साड़े साथ घंटे नरेंद्र मोधी जी की सरकार में हिंदुस्तान का युवा सेलफोन पे वैठा है क्यूं क्यूं क्यूंकि नरेंद्र मोधी जी ने उसको रोजगार नहीं दिया है रोजगार उससे चीन लिया है और उसको एक ही रास्ता दिया है सेलफोन पर इंस्टाग्राम को मतलब देखते रहो 24 घंटा देखते रहो यह हिंदुस्तान की हालत सच्ची हालत इसलिए यह जो युवा थे जिन्होंने सिक्यूरिटी प्रीच जरूर की वो भी आपकी गलती है इसलिए वो पार्लिमंट हाउस में कूद कर आए यह भावना हिंदुस्तान के हर युवा के दिल में है अब देखिए मीडिया में मीडिया में ये बात नहीं आई कि देश में बेरोजगारी है नहीं मीडिया ने देश में बेरोजगारी की बात नहीं की मीडिया क्या कहती है मीडिया कहती है कि पार्लिमंट के बाहर सांसद लोग बैठे थे वहाँ पे राहूल गांदी ने वीडियो ले लिया मतलब इन्हों ने ये नहीं कहा कि 150 सांसदों को बाहर कर दिया पार्लमेंट के बाहर खड़ा कर दिया ये सवाल मीडिया नहीं पूछा क्यूं किया कैसे किया अमिच शाह से सवाल पूछा कि भाईया आप हो मिनिस्टर हो ये दो युवा जम्प करके कैसे आ गए बेरोजगारी पे दो सवाल पूछे और 150 लोगों को उठा के बाहर कर दिया मीडिया नहीं बेरोजगारी की बात करती है ध्यान इदरोदर कराती है ये जो 150 लोग है किसी ने अपने भाशन में पहले बोला ये सिरफ व्यक्ति नहीं है ये हिंदुस्तान की जनता की अवाज है हर MP लाकों वोट लेके आता है आपने सिरफ 150 लोगों का अपमान नहीं किया आपने हिंदुस्तान की 60 परसेंट जनता का मूँ बंद किया है ये सच्चा ही है और आप सोचते हो कि आप हिंदुस्तान की जनता को डरा दोगे धमका दोगे आप अगनिवीर योजना लाए लाए हिंदुस्तान के युवाओं के हाथ से आपने देश भक्ति की जो फीलिंग होती है वो आपने चीनी जब युवाओं खड़े हुए और कहते हैं हम अगनिवीर के खिलाफ है तो आपने विडियो कैमरे से उनके चेहरे देखे और उनको कह दिया कि भाईया अगर आपने अगनिवीर के बारे में कुछ बोला आपको हम सरकारी नोकरी नहीं देंगे तो आप सोचते हो आप हिंदुस्तान के युवाओं को डरा सकते हो आप सोचते हो कि आप मीडिया को कंट्रोल कर सकते हो आप सोचते हो कि आप देश का पूरा का पूरा धन अदानी जी जैसे दो तीन लोगों को दे सकते हो आप हिंदुस्तान को नहीं समझे आप हिंदुस्तान के युवाओं को नहीं समझे हम सब opposition के नेता opposition के कार्यकरता एक साथ खड़े हैं और आप बात समझे ये लड़ाई नफरत और मोहबत के बीच में लड़ाई है जैसे मैंने कहा नफरत के बाजार में हम मोहबत की दुकान कोल रहे हैं जितनी आप नफरत फैलाओगे जितना आप लोगों को धमकाओगे डराओगे उतना इंडिया अलायंस मोहबत फैलाएगा भाई चारा फैलाएगा एकता और इज़त फैलाएगा आप सब यहां आए सब पार्टी के कारे करता है एक साथ मिलकर आए दिल से आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ नमस्कार जैहिल